क्या दोस्तों आप लोग अपने डाइलर पैड को इस तरह का डाइलर पैड बनाना चाते हैं तो आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा एक ऐसी सीक्रट ट्रिक के बारे में जिसका अगर आप लोग यूज करते हैं तो आप लोग अपने डाइलर पैड पे किसी भी कस्टम फोटो को एड़ कर सकते हैं तो ये क्या सीक्रट ट्रिक है उसको बताने से पहले आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर न्यू हो और अभी तक आपने मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर का आपको बटन निचे देखने को मिल जाएगा उसको दबा के सब्सक्राइब कर लो साथ में बैल आ रही होगी उसको लाजमी दबाना इसका फाइदा यह होगा जब भी लेटेस्ट वीडियो आएगी इस चैनल पर तो सिंपल उसका नोटिफिकेशन आपके मॉबाइल पर आएगा आप उस वीडियो को जल से जल देख पाएंगे क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसी मज़ेदार वीडियो लाते रहते हैं तो विडाउट वेस्टिंग आफ टाइम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो अगर आप लोग भी मेरी तरह का डाइलर पैट बनाना चाते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपने एक एप्लिकेशन को अपने मॉबाइल में इंस्टाल कर लेना है इस एप्लिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से इंस्टाल कर लेना इंस्टाल करने के बाद दोस्तो आपने सिंपल सैटिंग में चले जाना है सैटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तो आपसे जितनी भी एप्लिकेशन परमिशन मांगे आपने उसको allow कर देना है For example दोस्तों मैं इसकी setting को open करके भी दिखा देता हूँ यह यह permission आपसे मांगेगी यह application आपने allow कर देना है Allow करने के बाद दोस्तों simple मैं back आ जाता हूँ Back आने के बाद दोस्तों इदर आपको option मिलता है dialer का आपने simple इस पे click कर देना है Dialer पे click करने के बाद दोस्तों इदर आपको यह button देखने को मिल जाएगा आपने इस पे click करना है इस पे click करने के बाद अगर आप keypad के effect को change करना चाते है तो आपने keypad effect पे click कर देना है उसके बाद दोस्तों अगर आप background को change करना चाते हैं simple आपने background पे click करना है background पे click करने के बाद दोस्तों इदर इस application में आपको कुछ videos देखने को मिल जाती है और pictures भी देखने को मिल जाती है जो भी आप add करना चाते हैं, set करना चाते हैं वो इदर से कर सकते हैं अगर आप दोस्तों अपनी कोई custom picture को add करना चाते हैं तो उसके लिए simple आपने क्या करना है आपने pick image पे click करना है pick image पे click करने के बाद आपने pick image में दुबारा click करना है और इदर से अपनी gallery से कोई भी picture select करनी है जिसको आप add करना चाते हैं तो वो add हो जाएगी उसके बाद दोस्तों आप अगर कोई video को add करना चाते हैं वो भी इदर से कर सकते हैं जैसे के दोस्तों एक horror picture set वी है मेरे dialer pad पे इस तरह दोस्तों आप लोग किसी भी custom picture को add कर सकते हैं उसके इलावा दोस्तों आपको और भी कुछ मैं setting बता देता हूँ इस application की आपने back आ जाना है अगर दोस्तों आप लोग color screen को change करना चाते हैं आप चाते हैं कि आपको कोई भी call आए और आपकी screen कुछ इस तरह से नजर आए वो भी आप इस application के through कर सकते हैं उसके लिए simple आपने क्या करना है अपने color वाले option पर आ जाना है उसके बाद आपको ये button देखने को मिल जाएगा आपने इस पे click कर देना है इस पे click करने के बाद दोस्तों अगर आप background जो भी select करना चाते हैं आपने background में चले जाना है वीडियो जो भी picture पसंद है आपने select करनी है तो देख सकते हैं दोस्तों ये वीडियो आ चुकी है अब अगर मैं इसको apply करना चाता हूँ अपनी color screen पर के मुझे जब भी call आए तो इस किसम की screen show हो उसके बाद simple मैंने apply के button पर click करना है और ok कर देना है successfully apply ये हो चुकी है screen अब जब भी मुझे call आया करेगी तो ये वाली screen show होगी उसके इलावा और भी काफी कमाल कमाल के इस application में आपको feature देखने को मिल जाते हैं जैसे के दोस्तो अगर आप चाते हैं कि आपको call आए तो आपकी flashlight blink करें वो भी आप incoming call पे इदर से set कर सकते हैं तो दोस्तो बहुत ही ज़यदा कमाल की ये application है इस एक application में बहुत ज़यदा feature आपको देखने को मिल जाते हैं तो अगर दोस्तो आप लोग अपने dialer pad को customize करना चाते हैं तो इस application का use करके आप लोग कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ दोस्तो आपको ये video पसंद आई होगी आपको ये secret trick पसंद आई होगी अगर ये video पसंद आई तो video को like करना, channel को subscribe करना, bell को लाजमी दवाना comment box मुझे comment करके लाजमी बताना आपको ये video कैसी लगी मैं मिलूँगा आप लोगों से next video में, तब तक के लिए, bye bye